नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sparsh Sinha और आप देखना शुरू कर चुके हैं Vloger Sparsh YouTube channel. आज की इस वीडियो में बात करते हैं मैलानी पीलीभीत रेल प्रखंड की। मैलानी पीलीभीत रेल प्रखंड पर मैलानी से शाहगढ़ के बीच में ब्रॉडगेज का काम पूरा पूरा हो चुका है।
वहीं दूसरी ओर शाहगढ़ से आगे पीलीभीत की दिशा में कड़ी मशक्कत का सामना रेल, रेलवे और कार्यदायी संस्था को करना पड़ रहा है। आप सामने देख सकते हैं, इस वक्त हम मौजूद हैं संदेई हॉल्ट पर और संदेई हॉल्ट से आपको एक्सक्लूसिव कवरेज दे रहे हैं। आज की इस वीडियो के दौरान आप देखेंगे कि आखिरकार संदेई हॉल्ट पर कितना काम हुआ है, पीलीभीत और शाहगढ़ के बीच आखिरकार कितना काम, कितना समय भी लगने वाला है ब्रॉडगेज काम को लेकर। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को बिना देरी करे हुए। और आज की वीडियो संदेई हॉल्ट से हमें भेजी हमारे rail reporter rail fan Nikhil Sharma ji ने। निखिल शर्मा जी का बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, अगर आप संदेई हॉल्ट के नज़दीक रहते हैं, अगर आप पीलीभीत दियूरी के नज़दीक रहते हैं, आप हमें अगर वीडियो भेज सकते हैं तो आप तो आप हमारा व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, आप हमें इस नंबर पर वीडियो भेज सकते हैं। तो दोस्तों, ये आप सामने देख रहे होंगे, ये संदेई हॉल्ट है और ये जो सामने आपको बिल्डिंग नज़र आ रही है, ये पुरानी बिल्डिंग मीटर गेज के समय की बिल्डिंग यहाँ पर आपको नज़र आ रही है। और वर्तमान में जब ब्रॉडगेज में परिवर्तन हो रहा है तो आप इसकी पहले तो हाइट देखिए, अन्य तमाम प्लेटफॉर्म जो आप देखते हैं देश भर में उनसे काफ़ी ज़्यादा अलग है ये अपने आप में। आप इसकी जो बेसिक स्ट्रक्चर, आप इसकी सरिया देख रहे हैं, जो फाउंडेशन के बाद है जो बेस स्ट्रक्चर इसका खड़ा किया जा रहा है, वो कहीं ना कहीं अपने आप में बहुत ही हाइटफुल है। काफ़ी ज़्यादा हाइट इस यहाँ पर आप देख रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा हाइट यहाँ पर आपको नज़र आ रही होगी। हम आपको बहुत नज़दीक से भी दिखाते हैं कितना काम आखिरकार यहाँ पे हो रहा है और किस तरह से हो रहा है। तो आप ये देखें सामने, ये जो सरिया आपको नज़र आ रही है, एक पूरी स्ट्रक्चर जो बनाया जा रहा है, ये प्लेटफॉर्म का स्ट्रक्चर है। तो माना जा रहा है कि इतनी हाइट होगी प्लेटफॉर्म की, जो अपने आप में काफ़ी ज़्यादा मानी जा सकती है कंपेयर अगर हम अन्य प्लेटफॉर्म से करें तो। अगर आप सामने जो दिशा है जिधर मिक्सर वर्क कर रहा है, वो दिशा आपकी, वो आपकी मैलानी की दिशा है, यानी कि शाहगढ़ की दिशा है। और देखें तमाम हमारे जो रेल कर्मचारी हैं वो यहाँ पर जुटे हुए हैं काम करने के लिए। और सामने आप जो एक सीमेंटेड फ्लोर देख रहे हैं, यहाँ का प्लेटफॉर्म भी बड़ा अलग तरीके से बनाया जा रहा है। ये जो फ्लोरिंग है ये पूरी आगे तक फ्लोरिंग जा रही है, लंबा प्लेटफॉर्म यहाँ पर बनाने का प्रयास किया जा रहा है। और ये देखिए, ये पुराने अवशेष आप यहाँ पर देख सकते हैं। एक तरह से कह दें हम, छोटी लाइन जब थी तब यहाँ पर किस तरह से हुआ करता था, उसका झलक आपको नज़र आ रही है। देखिए आगे हमारे तमाम मजदूर भाई लगे हुए हैं और यहाँ पर जो फाउंडेशंस बनाने का काम है और साथ ही साथ में यहाँ पर जो इस यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म के लिए जो फाउंडेशंस बनाने का काम है वो यहाँ पर किया जा रहा है। और बेसिक स्ट्रक्चर हम एक तरह से कहते हैं खड़ा किया जा रहा है। और ये आप देख सकते हैं, अब हम बढ़ रहे हैं धीरे धीरे माला जंगल की दिशा में।
थोड़ी आपको आउटर से भी झलक दिखाते हैं, आप देखते चलें किस तरह से यहाँ पर जो प्लेटफॉर्म है उसका निर्माण किया जा रहा है, लगातार मशीनरी लगी हुई है और किस तरह से जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो खड़ा किया जा रहा है यहाँ पर। ये देखिए यहाँ पर अब इस बेसिक इस सरिया वाले स्ट्रक्चर में अब सीमेंट डालने का भी काम जो है वो भी किया जा रहा है। देख सकते हैं आप किस तरह से जो, जो सॉकेट्स हैं उनको यहाँ पर लगाया गया है और इसके सहारे से एक जो पूरा फ्रेम है वो रेडी करने का काम यहाँ पर किया जा रहा है। हम आ चुके हैं संदेई हॉल्ट के एक दूसरे छोर की तरफ। आपको संदेई हॉल्ट का यहाँ पर बोर्ड नज़र आ रहा होगा। यहाँ से सामने ये जो दिशा जा रही है ये दोस्तों दिशा है माला जंगल की। जी हाँ, वही माला जंगल जिसके मद्देनज़र बड़ी मशक्क़त रेलवे को करनी पड़ रही है और आने वाले दिनों में उम्मीद भी ऐसी जताई जा रही है कि अत्यधिक करनी पड़ेगी। ये आपको देख सकते हैं कुछ मीटर गेज के अवशेष यहाँ नज़र आ रहे होंगे और अभी यहाँ पर जो ट्रैक है उसको हटाया नहीं गया है। सामने एक ब्रिज है और ब्रिज को पार करने के बाद जो सीधे दिशा जा रही है, घना जंगल आपको नज़र आ रहा होगा। ये माला रेंज शुरू हो जाती है एक तरह से कहा जा सकता है। और देखिए हम लोग अभी ब्रिज के ऊपर हैं, ब्रिज से ब्रिज को पार करके थोड़ा सा माला की तरफ बढ़ रहे हैं। नीचे नहर आप देख सकते हैं, साथ ही साथ ये मीटर गेज का ब्रिज है। आप देखिए लकड़ी के स्लीपर इसमें लगे हुए हैं और काफ़ी सालों पुराना ये ब्रिज है। हालांकि जैसा कि मैंने पहले बताया आपको कि अभी रेलवे को माला जंगल में मुख्य तौर पे माला जंगल में बड़ी समस्याओं का सामना करने, करना पड़ सकता है। और साथ ही साथ यहाँ पर दोस्तों इस जंगल के अंदर यानी कि माला जंगल के अंदर काम करना भी आसान नहीं है, क्योंकि डायरेक्टली कोई रास्ता नहीं है कि आप माला जंगल के अंदर सामान ले जा सकें। जो आपका सीमेंट हो गई, स्लीपर्स हो गई, ये सब ले जाना बड़ा मुश्किल है। रेल बेड अभी पूरा बनाना होगा, अभी पूरी पटरी आप देख रहे हैं मीटर गेज का ट्रैक यहाँ पर लगा हुआ है, इसको भी पूरा हटाना है, पूरा एकदम फ्रेश रेल बेड बनाना है। तो इन सब चीज़ों के लिए जो सामान की ज़रूरत होती है वो कहीं ना कहीं लाने में थोड़ी सी समस्याओं का सामना रेलवे को करना पड़ सकता है। और वहीं आपको बता दें ये जितने भी हमारे मजदूर साथी यहाँ पर लगे हुए हैं, कर, कर, कर्मचारी लगे हुए हैं, ये शाम लगभग चार पाँच बजे तक मैक्सिमम काम ख़त्म करके यहाँ से रवाना हो लेते हैं, यहाँ से निकल जाते हैं, क्योंकि फिर शाम का जो समय रहता है उसमें थोड़ा सा जो जो फॉरेस्ट एनिमल्स हैं, वाइल्ड एनिमल्स हैं, उनका कहीं ना कहीं जो एक्शन है वो नज़र आने लगता है थोड़ा। और बहरहाल अगर दोस्तों बात करें तो अभी माला जंगल में जिधर एक तरफ वर्क करना मुश्किल है, थोड़ा सा सामान ले जाना कठिन है, वहीं दूसरी ओर माला जंगल को लेकर ही बड़ी मशक्क़त है कि ग्रामीण कह रहे हैं हॉल्ट नहीं स्टेशन बनाओ, रेलवे की शायद मंशा है हॉल्ट करने की, तो ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं निकल कर आ रही हैं। इन तमाम मसलों को मद्देनज़र रखते हुए हालांकि हम मान सकते हैं कि करीब करीब डेढ़ साल कम से कम, आप लोगों के काफ़ी सारे कमेंट्स बीते कई दिनों में हमको मिले जिसमें आप लोगों का यही सवाल था कि माला का क्या स्थिति है। तो आपको बता दें करीब करीब डेढ़ साल मानकर चलिए, कम से कम डेढ़ साल मानकर चलिए, शाहगढ़ से आगे पीलीभीत तक ट्रेनों का संचालन या कहते हैं ब्रॉडगेज का काम पूर्ण होने में। आप दोस्तों खुद देख सकते हैं अभी पूरा ट्रैक बिछाना है, हालांकि कहीं कहीं तो आप देख रहे हैं जिस तरह से मीटर गेज का ही ट्रैक पड़ा है, इसको भी हटाना रहेगा आगे भविष्य में चल के। तो ट्रैक हटाना, फिर नया ब्रॉडगेज के ट्रैक के लिए एकदम फ्रेश एक तरह का रेल बेड तैयार करना, फिर उसके बाद स्लीपर डालना, बैलास्ट ट्रैक, ये सब चीज़ें काफ़ी कुछ जो चीज़ें हैं वो रहती हैं।
दोस्तों, देर से अगर दो साल भी हो जाए तो कोई बहुत आश्चर्यजनक बात नहीं होगी। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको आज की वीडियो एक्सक्लूसिव कवरेज संदेई हॉल्ट से पसंद आई होगी। इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को, बेल आइकन को दबाएं। अगर, अगर आप संदेई हॉल्ट पर के आसपास रहते हैं, माला क्षेत्र में रहते हैं या पीलीभीत, दियूरी, दूधिया खुर्द रहते हैं तो आप हमें रेलवे स्टेशन से वीडियो बनाकर हमारे व्हाट्सएप नंबर पर भेज सकते हैं। स्क्रीन पे आपको हमारा व्हाट्सएप नंबर नज़र आ रहा है। दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत जल्द। अपना ख्याल रखें, अपना बहुत सपोर्ट बनाए रखें। धन्यवाद।